Hello everyone, welcome back. Pixlr की पिछली क्लास में हमने देखा था इंट्रोडक्शन और आज हम इसके सारे यूनिक फीचर देखने वाले हैं विद एग्जाम्पल, और हम देखेंगे कि कैसे इसका रियल प्रोजेक्ट में हम लेवरेज ले सकते हैं। So without any further delay let's get into the classroom. तो यहाँ पर ब्राउज़र पे मैंने Pixlr डॉट कॉम ओपन कर लिया है, साइन अप करके मैंने लॉगिन भी कर लिया है। अब मेरे सामने ये स्क्रीन आती है, यहाँ से मैं ये बीच वाला सॉफ्टवेयर ओपन करूँगा। सो यहाँ से मैंने इसको ओपन कर लिया और बहुत ही exciting features हैं, इनको हम गो थ्रू करके देखेंगे विद रियल एग्जाम्पल। तो सबसे पहला फीचर है डिस्पर्स, जो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है और काफ़ी सारे इफेक्ट आप इससे क्रिएट कर सकते हैं। इवन आप वेबसाइट में कोई बैनर बना रहे हो, क्रिएटिव बैनर आप इसके थ्रू बना सकते हो। डिस्पर्स का मतलब क्या होता है आप गूगल पे देख सकते हो। ये एक तरीके से कोई भी ऑब्जेक्ट को वैनिश्ड होते हुए दिखाता है। तो मैं आपको यहाँ पर एग्जाम्पल के साथ दिखाऊंगा किस तरीके से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। सो डिस्पर्स को यूज़ करने के लिए मैंने अभी सॉफ्टवेयर पे मैं आया हूँ और यहाँ से मैं सेलेक्ट इमेज कर लेता हूँ। कोई भी इमेज मुझे यहाँ पे ओपन करनी है। सो इमेज यहाँ से मैं अभी के लिए ये वाली ले लेता हूँ। एक रोबोट की इमेज मैंने यहाँ पे ले ली है। अब मैं चाहता हूँ कि ये वैनिश्ड होता हुआ दिखे, यानी कि इसके पार्टिकल्स हवा में जाते हुए दिखें और ये इमेज वैनिश्ड हो जाए। इस तरीके का कुछ इफेक्ट हमें बनाना है। तो डिस्पर्स को बनाने के लिए सबसे पहले मैं जाता हूँ यहाँ पर, आप टूल बॉक्स पे देख सकते हो डिस्पर्स, ये वाला इस तरीके का आइकन ये डिस्पर्स का है। तो इस पर मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ से मैं इसका साइज़ इंक्रीज़ कर लूँगा, फुल रेंज कर लिया है मैंने इसको। अब इसके बाद यहाँ पे मैं इसको ब्रश इस तरीके से चलाऊँगा और जितना भी आपको एरिया लेना है उतना आप यहाँ पे ले सकते हो। यहाँ से मैंने इसको छोड़ दिया तो आप देख सकते हो किस तरीके का इफेक्ट यहाँ पे बन चुका है। इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ भी हैं, जैसे कि सर्कल, यहाँ पे सर्कल है, बहुत छोटे हैं इसलिए नहीं दिख रहे हैं आपको। ट्रायंगल आप कर सकते हो, रेक्टेंगल आप कर सकते हो, ये सारे आप कर सकते हो। अभी के लिए मैं इसको ट्रायंगल कर देता हूँ। ट्रायंगल करने के बाद ऑप्शंस हमारे पास और भी हैं कि इनको हम स्केल अप कर पाएँ, यानी कि इनका साइज़ इंक्रीज़ कर पाएँ और अमाउंट भी इसके बड़ा घटा सकें। तो यहाँ पे इफेक्ट कुछ इस तरीके का आ रहा है कि ये एक रोबोट की इमेज है और ये हवा में वैनिश्ड हो रही है। सो इस तरीके का इफेक्ट आप इसमें बहुत ही ईजीली क्रिएटिवली बना सकते हो और वेबसाइट के लिए अगर आप कोई भी बैनर बनाते हो तो डेफिनेटली किसी भी कॉन्टेक्स्ट में आप इसको यूज़ कर सकते हो। सेकंड है बैच एडिट। इसके लिए यहाँ पे होम का आइकन है, इस पर मैं क्लिक करूँगा और यहाँ से मैं नई इमेज भी ले सकता हूँ और यहाँ से मैं लूँगा बैच एडिट। बैच एडिट का मतलब क्या है, मल्टीपल इमेजेस एक बार में ये एडिट कर सकता है। बहुत ही बढ़िया फीचर है। यहाँ से मैं क्लिक करता हूँ और काफ़ी सारी इमेजेस मुझे यहाँ से लेनी है। सो मैं एक पूरा फोल्डर है, इन सारी इमेजेस को एक साथ मैं ओपन कर लेता हूँ। ये सारी मैंने यहाँ पे ओपन कर ली है। जितने भी यहाँ पे यहाँ पे इफेक्ट देख रहे हो सब पे एक साथ ये लग जाएंगे और आप इसको हाई क्वालिटी PNG, JPG और वेब पी में भी एक्सपोर्ट कर सकते हो। अगर आप क्रॉप करते हो तो क्रॉप में यहाँ पे साइजेस दिए हुए हैं। स्क्वायर में अगर आपको चाहिए या सोशल पोस्ट के हिसाब से चाहिए थ्री इंटू फोर का अगर आपको चाहिए रेशो तो वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। तो सारी खुद ही अडेप्ट हो गई। रिसाइज यहाँ पर हो गया। अगर आपको बॉर्डर देना है सबको तो बॉर्डर भी आप इजीली दे सकते हो। एंड ऑटो री रीटचिंग हो जाएगी यहाँ पे, ब्लैक एंड वाइट सबको करना है तो ये सारी चीज़ें भी आप इजीली कर सकते हो उसमें। सो यहाँ पर मल्टीपल इमेजेस को आप एक साथ एडिट कर सकते हो, जो कि बहुत ही अच्छा फीचर है। ये काफ़ी सारे इफेक्ट्स इसके अंदर हैं, ये आप इसमें दे सकते हो। एक्सपोजर वगैरह घटाना है, बढ़ाना है, ये सब चीज़ें आप इसमें कर सकते हो। और जो भी प्रॉपर्टीज़ आपने इसमें दी हैं वो सारी ऊपर आ जाएंगी, तो यहाँ से आप उसको री एडिट भी कर सकते हो। और करने के बाद सिर्फ आपको एक्सपोर्ट करना है और आपकी मल्टीपल इमेजेस आपको एडिटेड मिल जाएंगी। तो बहुत ही बढ़िया फीचर है आप लोगों के लिए अगर आपको बल्क में कोई भी चीज़ एडिट करनी है तो। दोबारा मैं होम पे क्लिक करूंगा और अब हम इसका एक फीचर देखेंगे, एनिमेशन। एनिमेशन में क्या-क्या हो सकता है, बहुत क्विक एनिमेशन हम सोशल मीडिया पोस्ट के लिए बना सकते हैं। तो इसको यूज़ करने के लिए कोई भी प्री डिफाइंड टेम्पलेट मैं यूज़ कर लेता हूँ। यहाँ से मैंने इस टेम्पलेट को ओपन कर लिया और इस पर हम एनिमेशन अप्लाई करके देखेंगे क्विक। सो यहाँ पे एनिमेशन पैनल पे मैंने क्लिक किया। सो यहाँ पे पेज वाइज भी कर सकता हूँ मैं एंड लेयर वाइज भी कर सकता हूँ। इसमें बहुत सारी लेयर है, जिस लेयर को मैं सेलेक्ट करूँगा उस पर मैं पर्टिकुलर इफेक्ट लगा पाऊँगा। नेक्स्ट है रिमूव बीजी। बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है बैनर में। अगर आप कोई बैनर बनाते हो वेब के लिए तो उसमें आप कटआउट बना के अपनी कोई भी इमेज लगा सकते हो। किस तरीके से यूज़ होगा ये, इसके लिए Pixlr में ये आपको राइट में एक नेविगेशन मिलेगा। यहाँ पर जाने के बाद आपको रिमूव बीजी पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपनी कोई भी इमेज आप यहाँ पे डाल सकते हो। यहाँ से मैंने इस इमेज को सेलेक्ट कर लिया और ऑटोमेशन के थ्रू ये सिर्फ आपकी इमेज को दे देगी। आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो पीएनजी। लास्ट जो इफेक्ट है बहुत ही बढ़िया इफेक्ट है इसके अंदर। Pixlr में हम दोबारा जाएंगे और Pixlr ई मैं ओपन कर लेता हूँ अगेन एंड कोई भी एक इमेज यहाँ से ले लेता हूँ। ओपन इमेज में जाते हैं और यहाँ से कोई एक बढ़िया सी इमेज मैं चूज़ कर लेता हूँ। सो यहाँ पर ये सारा जितना भी बैकग्राउंड है इसको मैं चाहता हूँ ये ब्लर हो जाए और सिर्फ सब्जेक्ट मेरा नॉर्मल रहे। तो बोके इफेक्ट बेसिकली मुझे यहाँ पे क्रिएट करना है। तो इसके लिए यहाँ पे आप देख सकते हो फोकस बोके एक फीचर है, इस पे मैंने क्लिक किया और इस तरीके से कुछ लाइंस यहाँ पर आ गई हैं जिसमें मैं अपना बोके इफेक्ट डाल सकता हूँ, बैकग्राउंड पे भी एडिट कर सकता हूँ उसको प्रॉपर। ये इस तरीके से आप इसको रोटेट कर सकते हैं और यहाँ पे आप इसको इस तरीके से एक्सपैंड करके अपना ब्लर दे सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो ये पूरा ब्लर हो चुका है बैकग्राउंड में। और यहाँ पर आप इसकी शेप भी चेंज कर सकते हो, जैसे रेडियल में चाहिए सिर्फ सब्जेक्ट पे ही फोकस करना है और सारी चीज़ें ब्लर हो गई हैं यहाँ पे। और बोके इफेक्ट में और भी कुछ चीज़ें होती हैं जो आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। इस तरीके का आप इफेक्ट बोके बना सकते हो किसी भी इमेज के लिए ईजीली और बहुत ही परफेक्शन के साथ। तो ये थे इनके कुछ खास फीचर्स जो मुझे बहुत ही अच्छे लगे और आप इसको यूटिलाइज़ करके वेब के लिए, you I you x के लिए या ग्राफिक के लिए भी बैनर्स में भी काम कर सकते हो। सो आज की क्लास में सिर्फ इतना ही।
I believe कि आपके लिए सारे फीचर्स बहुत ज़्यादा यूज़फुल हों, चाहे आप ग्राफिक डिज़ाइन बनाओ या यू आई यू एक्स के लिए आप कोई सॉल्यूशन बनाओ, हर जगह आपको ये डेफिनेटली फीचर्स काम आने वाले हैं। सो, अगर आपको ये क्लास पसंद आई है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें चैनल को और वीडियोस को लाइक ज़रूर करें। Thank you so much.